जीतोगे तुम भी अगर इरादा करो, जीतोगे तुम भी अगर इरादा करो, अपने आप से अगर वादा करो, पत्थरों की तरह मजबूत बनो जिंदगी में, पत्थरों की तरह मजबूत बनो जिंदगी में, यकीन खुद पर औरों से ज्यादा करो। जी मैं नरेंद्र चौधरी एक बड़ी अपडेट बड़ी खबर के साथ आप लोगों के साथ हूं और वो बड़ी खबर बड़ी अपडेट है कि जेल विभाग में होगी बड़ी भर्ती। जी हां, राजस्थान के अंदर 10 साल के बाद जेल विभाग के अंदर आ रही है बड़ी भर्ती। तो एक नई मुस्कान जो है वो आपके चेहरे पे आ जानी चाहिए, क्योंकि 2024-25 का साल आप लोगों के लिए बहुत शानदार होने वाला है, क्योंकि नई सरकार बनी थी और सरकार ने कहा था कि हम लोग अगले पांच साल में ढाई लाख वैकेंसी आएंगे। और रिसेंटली सीएम भजनलाल शर्मा ने भी कहा है कि हम लोग इस बजट के अंदर लगभग सत्तर हजार के आसपास नई वैकेंसी लेकर के आ रहे हैं और उसी नई वैकेंसी के अंदर शायद इस बजट के अंदर एक नया खुलासा हो सकता है जेल विभाग को लेकर के, या फिर हो सकता है आरपीएससी के द्वारा उसके बाद या पहले भी इस खुलासे को कर सकते हैं कि जेल डिपार्टमेंट में 10 साल बाद होगी भर्ती। जी हां, जेल डिपार्टमेंट में 10 साल के बाद भर्ती होगी और आरपीएससी शीघ्र ही आमंत्रित करेगा आवेदन। मतलब लगभग लगभग सब कुछ फाइनल है। आरपीएससी जल्द ही जेल विभाग के लिए 10 साल के बाद एक नई बड़ी भर्ती के लिए आवेदन आमंत्रित करने वाला है। देखो क्या लिखा है यहां पर, राजस्थान लोक सेवा आयोग बेरोजगारों के लिए जल्द ही खुशखबरी देने की तैयारी कर रहा है। जेल डिपार्टमेंट में एक दशक से अधिक समय के बाद भर्ती होगी और 70 से अधिक डिप्टी जेलर के पदों पर सीधी भर्ती के लिए आवेदन के द्वारा विज्ञापन जारी करने की तैयारी की जा रही है। और यहां तक आ रहा है कि माना जा रहा है कि सप्ताह भर में सप्ताह भर के भीतर ही विज्ञापन जारी किया जा सकता है। आम चुनाव की आचार संहिता खत्म होने के बाद आयोग ने भर्तियों के विज्ञापन जारी करने शुरू कर दिए हैं। अब, अब राजस्थान लोक सेवा आयोग के द्वारा जेल विभाग की भर्ती के लिए सिफारिश का अंतिम परीक्षण करा जा रहा है। अर्थात सीधा सीधा है कि जेल विभाग के अंदर जो अपने 70 से अधिक डिप्टी जेलर के पदों को लेकर के आरपीएससी आवेदन जारी कर सकती है, मे भी इस 30 जून तक हो जाए या अगले 10 जुलाई से पहले पहले, मतलब या तो इस वीक में या अगले वीक के अंदर। और पूरी प्रक्रिया जो है वो लगभग लगभग फाइनल यहां पर आ चुकी है। और यहां से एक और देखो, आचार संहिता खत्म होने के बाद की ये पहली बड़ी भर्ती यहां से होने वाली है। जी इसके साथ यदि बात करें तो जेल विभाग में 2013 में निकली थी आखिरी भर्ती और उसके बाद में 10 साल हो गए कोई वैकेंसी नहीं आई थी और अब जेल विभाग लेकर के आ रहा है आप लोगों के लिए बड़ी भर्ती। मतलब 2024-25 सीधी सीधी बोले तो आप लोगों के लिए बहुत क्रिटिकल की बात करें, बहुत टिपिकल की बात करें, ये बहुत खास होने वाला है। और यदि आप भी चाहते हो कि उस खास के अंदर आप भी एक खास बनकर के भागीदार बने तो अपने तैयारी को मजबूत रखो, क्योंकि बहुत सारी वैकेंसियां आने वाली हैं। Thank you.